हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? मैं हूं हरबीर सिंह, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 Official में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आपको टाइम टू टाइम हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। तो साथियों आइए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, Dsssb ने एक न्यू नोटिस दिया है और 774 जो प्राइमरी टीचर हैं उन पर एक नोटिस दिया है। और इससे पहले कल मैंने एक क्वेश्चन दिया था कि नींबू में कौन सा विटामिन पाया जाता है, तो इसमें विटामिन सी पाया जाता है। तो Rukhsana Khan, doctor J R Nigam, Rakhi Basera, Sonia Parashar, Kaviraj Tanu, तो इनके सबसे पहले करेक्ट आंसर आए, तो इनका दिल से धन्यवाद। हालांकि और भी आंसर्स आए हैं जो करेक्ट हैं, लेकिन ये सबसे पहले फाइव, अ, करेक्ट आंसर आए, टॉप फाइव। तो आज के लिए मैं एक इंग्लिश का क्वेश्चन आपसे पूछूंगा और क्वेश्चन ये है, जो हमारा ईयर होता है मतलब साल होता है, तो ईयर के साथ मतलब ईयर से पहले हम ए लगाएंगे या एन लगाएंगे आर्टिकल में, ईयर के साथ ए या एन में से क्या आर्टिकल लगाएंगे, तो ये इस पर आपको आंसर देना है। इसके बाद साथियों अभी हम बात करते हैं 774 जो PRT के Candidates थे उन पर नोटिस दिया Dsssb ने और जिनका सिलेक्शन हुआ है सभी को दिल से धन्यवाद, शुभकामनाएं। तो साथियों आप ये नोटिस चेक कैसे करेंगे मैं आपको बताता हूँ। जैसे आप पुरानी साइट पे जाएंगे वहाँ पे तो आपको दिखेगा नहीं, तो ऊपर ही आपको न्यू साइट का लिंक दिख जाएगा। तो न्यू साइट लिंक पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप सीधा वहाँ पे पहुँच जाएंगे और वहाँ पे सबसे टॉप में ही जो नोटिस है उनमें सबसे टॉप में ही आपको ये नोटिस मिल जाएगा, तो आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। जो भी साथी काफ़ी टाइम से वेट कर रहे थे उनके लिए एक अच्छी खबर है और उन सभी को दिल से शुभकामनाएं। तो साथियों इसके बाद अभी कुछ और अपडेट आ रही है कि हरियाणा के अंदर जो शिक्षक हैं, सबसे पहले तो जो गेस्ट टीचर्स को गवर्नमेंट ने पक्का किया है उन पर भी बहुत जल्द फैसला आने वाला है, क्योंकि कोर्ट ने टाइम मांगा है। कोर्ट ने टाइम दिया डी-, अ, उसको हरियाणा को कि आप अपना जवाब रखिए, क्योंकि जो आपने किया ये असंवैधानिक है, ये संविधान के उसमें नहीं है। क्योंकि अगर आप इस तरह की परीक्षाएं करवा रखते हैं, जैसे एसटेट हो गया, और आप बिना परीक्षा के किसी को जॉब देते हैं, और मतलब कोर्ट ने भी सीधे तौर पे समझा कि ये इलेक्शन के पर्पज़ से ये ऐसा किया गया है, तो इस पर जल्द ही फैसला आने वाला है और इसमें देखते हैं क्या होता है। इसके बाद जो हमारे राजेश पाल जी हैं, मतलब जो हरियाणा में एच टेट पास एसोसिएशन है उसके जो प्रदेश अध्यक्ष हैं, तो वो भी बार बार अब मीटिंग कर रहे हैं और अपनी जो यूनिटी है अच्छे से बना रहे हैं। मतलब जितने भी डिस्ट्रिक्ट है हरियाणा के अंदर सभी में जाके वो मीटिंग कर रहे हैं। तो उनका शेड्यूल भी है, अगर आप लोग चाहते हैं कि मीटिंग कहाँ कहाँ है, आपके डिस्ट्रिक्ट में कब मीटिंग है, आप भी शामिल होना चाहते हैं तो आप पर्सनली मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं और अबाउट में जाके मेरा मतलब वहाँ पे कांटेक्ट नंबर है, आप व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। और साथियों एक बात और बताना चाहता हूँ, जो भी साथी C TET, H TET, D S S B, K V S इनकी तैयारी करना चाहता है तो ज़रूर कांटेक्ट करें। और मैं आपको बताना चाहता हूँ, दो न्यू टीचर अभी हमारे चैनल पे हैं और बहुत अच्छे टीचर हैं, आप उनकी वीडियोस देखें और मुझे लगता है कि मतलब बहुत अच्छा आपको पढ़ाई का माहौल मिल सकता है, क्योंकि मैं खुद भी अब स्टडी की वीडियोज़ आपके लिए रेगुलर लेके आता रहूँगा। और जो मैम है कल वीडियो भी डाली थी उन्होंने, और एक मैम और आज वीडियोज़ डालेंगे, तो बहुत अच्छा लगेगा। और उम्मीद है कि आप लोग भी सपोर्ट ज़रूर करेंगे, क्योंकि ये न्यू टीचर हैं यहाँ पे और आपके सपोर्ट के बिना कुछ नहीं हो सकता। तो जो भी सभी साथी मुझे सुनते हैं तो मैं एक बार रिक्वेस्ट यही करना चाहूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास आप ये वीडियोज़ पहुँचाएँ, जिससे इन जो टीचर्स हैं इनका मनोबल भी बढ़े। तो साथियों ये अपडेट है आप लोगों के लिए, और हरियाणा में भी जल्द से जल्द कोई सुधार देखने को मिल सकता है। तो साथियों good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।